स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा का सेकंड यूनिट इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है बच्चों का स्वास्थ्य और विद्यालय। ये यूनिट दोस्तों चार नंबर का है और यहाँ से कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बार बार परीक्षा में रिपीट होते रहते हैं, तो सभी को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो पूरा देखना है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है। दोस्तों इस यूनिट का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, विद्यालय परिवेश व विद्यालय परिसर में डिफरेंस क्या रहता है। तो देखिए विद्यालय परिवेश उस सारे वातावरण से जुड़ा है जिसमें विद्यार्थी, अध्यापक और अन्य कर्मचारी होते हैं, जबकि विद्यालय परिसर में कक्षा कक्ष, लाइब्रेरी, खेल मैदान एवं पार्किंग हेतु उपलब्ध स्थान और भवन आदि आते हैं। सारे नोट्स दोस्तों इजी लैंग्वेज में है, आपको आसानी से समझ में आएंगे अगर आप वीडियो कंटिन्यू देखते हैं और फिर भी कोई डाउट्स रहते हैं तो आप मुझे कमेंट में बता देना। आगे देखिए सेकंड आपकी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि विद्यालय परिवेश के बारे में अगर आपको बड़ा प्रश्न पूछ ले तो आपको उसमें क्या लिखना है वो जान लेते हैं। तो देखिए बच्चों का स्वास्थ्य विद्यालय परिसर या परिवेश के ऊपर बहुत निर्भर होता है। विद्यालय में यदि स्वास्थ्यप्रद वातावरण है तो वहाँ पर पढ़ने वाले बच्चों का भी स्वास्थ्य अच्छा रहता है, उनको पढ़ने व सीखने में ज़्यादा रुचि रहेगी, बालक का सर्वांगीण विकास भी वहाँ पर होता रहेगा अगर आसपास का जो वातावरण है वो स्वस्थ रहता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसका पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है विद्यालय परिसर और रोशनी। देखिए विद्यालय भवन ऐसे खुले स्था-, उच्च स्थान पर होना चाहिए जहां पर सूर्य की रोशनी आसानी से सभी कक्षा कक्ष में पहुंचे तथा कक्षाओं में अंधेरा नहीं होना चाहिए। बालकों की जो आंखों की दृष्टि है जो कमज़ोर हो जाती है वो क-, कक्षा कक्ष में ठीक रोशनी ना पहुँच पाने से तो वहाँ पर देखिए प्राकृतिक रोशनी, सूर्य की रोशनी अ-, अति आवश्यक रूप से पहुँचनी चाहिए, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, सेकेंड पॉइंट है विद्यालय परिसर और स्वच्छ हवा। तो देखिए बच्चों को स्वच्छ हवा मिले इसलिए यह आवश्यक है कि विद्यालय भवन के आसपास कोई कारखाना, गंदे पानी के ठहराव वाला स्थान आदि ना होवे ताकि प्रदूषित हवा का प्रभाव विद्यालय भवन में ना होवे, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, थर्ड पॉइंट है विद्यालय परिसर और पानी। तो देखिए इसमें विद्यालय परिवेश में पीने का पानी शुद्ध तथा फ्लोराइड मुक्त होना चाहिए। विद्यालय में बने शौचालयों के लिए पर्याप्त पानी की व्यवस्था होनी चाहिए। विद्यालय में पीने के पानी से बहने वाले खराब पानी की निकासी बाग बगीचों, पेड़ पौधों में करनी चाहिए ताकि उनका सदुपयोग यहाँ पर हो सके। इस तरह से आपको इन सारी बातों का ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला पॉइंट है इसमें विद्यालय परिसर और बाग बगीचे। तो देखिए कक्षा कक्ष के पास पर्याप्त स्थानों पर छायादार पेड़ पौधे लगे हुए होने चाहिए तथा इस तरह लगे हुए हों जिससे कक्षा कक्ष में रोशनी प्रवेश में बाधा ना होवे। फुलवारी पेड़ पौधे लगाने से छाया शुद्ध हवा मिलती है तथा तथा पर्यावरण शुद्ध रहता है। इस तरह से दोस्तों आपको चारों पॉइंट्स के बारे में ध्यान रखना है। अगर विद्यालय परिवेश के बारे में आपको डिटेल में पहुंचता है तो फिर आपको इस तरह से लिखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्राथमिक उपचार। तो इसमें देखिए पहला पॉइंट है मानव शरीर की आंतरिक रचना। तो इसमें देखिए अस्थियां पहला पॉइंट। तो मानव शरीर में कुल दो सौ छह अस्थियां होती हैं। बालक में उनकी संख्या कुछ ज़्यादा होती है, बाद में जब शरीर विकसित होता है तब कुछ अस्थियां जुड़ करके एक हो जाती हैं, तब फिर सारी टोटल जो है वो दो सौ छह रह जाती हैं इसमें। तो देखिए आगे इनके बारे में अगर डिटेल में पूछ ले तो देखिए आपको ऑप्शनल प्रश्न पूछ सकता है कि खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं, ग्रीवा में कितनी होती है, कंधे पर कितनी होती है, हाथ पर कितनी होती है। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो खोपड़ी में बाईस होती है, ग्रीवा में दो होती है, कंधे पर दो होती है, हाथ में चौवन होती है।
ऊपरी बाह में दो होती है, निचली बाह में चार होती है, कूल्हे की अस्थि में दो होती है, जांघ की अस्थि में दो होती है, छाती में पच्चीस होती है, घुटने में दो, टांग में चार और रीढ़ की हड्डी में तैंतीस होती है, पैर में बावन होती है। टोटल आपके दो सौ छः हड्डियाँ यहाँ पर रहती है। इस तरह से दोस्तों आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए सेकंड है आपके पेशियाँ। तो पेशियों में देखिए पेशियाँ त्वचा से नीचे पाई जाती है तथा शरीर को निश्चित आकार देती है। पेशियाँ दो प्रकार की होती है, ऐच्छिक और अनैच्छिक। ऐच्छिक पेशियाँ हाथ, पैर, आँख की पलकें आदि। अनैच्छिक पेशियाँ हृदय, यकृत, मूत्राशय आदि। तो ये आपको ध्यान रखना है, एक नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे देखिए थर्ड पॉइंट में रक्तदाब के बारे में भी जानकारी पूछा जा सकता है। तो सामान्यतः उच्च रक्तदाब 120 तक व निम्न 80 यहाँ पर रहता है। अगला पॉइंट है दोस्तों विभिन्न दुर्घटनाएं तथा उनका उपचार किस प्रकार से किया जाए। तो पहला है देखिए डूबना। तो पानी में डूबे हुए व्यक्ति के पेट व फेफड़ों में अत्यधिक पानी चला जाता है, अतः पीड़ित के वस्त्र ढीले कर दिए जाने चाहिए। पेट को ऊंचाई पर रखते हुए पेट को ऊंचाई पर रखते हुए उल्टा लेटा देना चाहिए। पीठ के निचले हिस्से को बार बार दबाना चाहिए पेट में यहाँ पर, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा है आघात में देखिए शरीर की वह स्थिति जिसमें रोगी की जीवन आवश्यक क्रियाएं जैसे सांस लेने व खून का दौरा आदि प्रभावित होता है, आघात कहलाती है। यह दो प्रकार का होता है, शारीरिक आघात और मानसिक आघात। शारीरिक आघात कोई बड़ी दुर्घटना, डूबना, करंट आदि होती है और मानसिक आघात कोई दुख पहुंचाने वाली खबर। तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, इसमें देखिए जलना व झुलसना आपको ध्यान रखना है। जलने में देखिए यदि सूखी आग, बिजली का करंट, अम्ल, आकाशीय बिजली, धूप व पहिए की रगड़ से कोई अंग जल जाए तो उसे जलना कहते हैं। आगे देखिए झुलसना, यदि गर्म जल, दूध या तेल आदि से जल जाते हैं तो उसे झुलसना कहते हैं। जलने की डिग्री, तो जलने की डिग्री देखिए फर्स्ट डिग्री देखिए यदि त्वचा जली हो, सेकंड डिग्री त्वचा व मांसपेशियां दोनों जल जाए, थर्ड डिग्री मांसपेशियां जल कर के सिकुड़ जाएं व आंतरिक अंग प्रभावित हो। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये डिग्रियां भी आपको पूछी जा सकती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला है आपका रेबीज। रेबीज में देखिए यह रोग मनुष्यों को कुत्ता, बिल्ली, बंदर आदि के काटने से होता है। यदि किसी जानवर के काटने के बाद समय से टीका न लगवाएं जाए तो मृत्यु निश्चित है। जिस जानवर को रेबीज होता है उसकी लार टपकती रहती है और कुछ दिनों में मर जाता है। आपको ये सारे फैक्ट्स के बारे में दोस्तों जानकारी रखनी है। इस तरह के एक एक नंबर के प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं या फिर बड़ा प्रश्न भी आपको पूछ सकता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला आपके पॉइंट है तेज बुखार का। तो देखिए मनुष्य का सामान्य तापमान अट्ठानवे पॉइंट चार एफ होता है। यदि एक सौ तीन एफ से तेज ताप हो जाए तो उसे तेज बुखार हाइपरथर्मिया कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं मिर्गी का दौरा। तो मिर्गी का दौरा में देखिए यह एक मानसिक रोग है जो किसी भी आयु में हो सकता है। यह आनुवंशिक व सिर पर चोट लगने से भी हो सकता है। अगला पॉइंट है दम घुटना। इसमें देखिए दम घुटने के अनेक कारण हो सकते हैं। संक्रमण के कारण, सिर पर चोट लगने के कारण, फेफड़ों पर दबाव पड़ने के कारण दम घुट सकता है।
आगे देखिए दिल का दौरा। तो दिल का दौरा पड़ने से कई कारण हो सकते हैं। दिल के किसी वाल्व का असफल हो जाना, कोई आघात देने वाली खबर सुनना, रक्त में कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, इस तरह से आपको पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं। अतः रोगी को तुरंत चिकित्सक के पास ले जाना चाहिए और दिल को कृत्रिम रूप से पंपिंग करानी चाहिए। नवा पॉइंट है शरीर का कोई अंग कटकर अलग हो जाना। तो जब हाथ या पैर का कोई हिस्सा जैसे उंगली कटकर अलग हो जाए तो उसे एम्पुटेशन कहते हैं। अतः रोगी के रक्त स्राव को दबाव के द्वारा रोकने का प्रयास करते हुए डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। अगला आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है सीपीआर यानी कि कार्डियक पाल्मोनरी रेसिटेशन। तो देखिए जब हृदय की धड़कन बंद हो जाए, व्यक्ति की श्वास रुक जाए, तो जीवन बचाने के लिए जो उपाय किया जाता है उसे सीपीआर कहते हैं। कार्डियो का अर्थ है हृदय, पल्मोनरी से अभिप्राय फेफड़े और रेसिटेशन से अभिप्राय पुनर्जीवित, अर्थात हृदय तथा फेफड़ों को पुनः क्रियाशील करना ही कार्डियक पल्मोनरी रेसिटेशन कहलाता है। ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, सीपीआर तकनीक में एबीसी का अत्यंत महत्व है। ए यानी कि श्वास लेने का रास्ता, बी मतलब श्वास क्रिया, सी रक्त परिसंचरण, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, पट्टियों के बारे में भी दोस्तों कई बार प्रश्न आया है। कई प्रकार की होती है, गोल होती है, तिकोनी और गीली पट्टी, इस तरह से आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, इसकी उपयोगिता को जान लेते हैं। तो घाव को संक्रमण से बचाने के लिए, रक्तस्राव रोकने के लिए, अधिक चोट के लगने से बचाने के लिए पट्टी की उपयोगिता रहती है। आगे बढ़ते हैं, सामान्य खेल चोट व उनका उपचार किस तरह से किया जाए। तो पहला है मोच। तो लिंगामेंट का खिंचाव या टूटना ही मोच है। शरीर के किसी जोड़ पर अस्थि दूसरी अस्थि से लिंगामेंट के माध्यम से बंधी होती है, तो अगर उसमें कुछ खिंचाव या टूटना हो जाता है तो फिर वो मोच हो जाती है। खिंचाव में देखिए पेशी का कंडरा में घुमाव या ऐंठन आना ही खिंचाव है। जिस प्रकार जोड़ पर एक अस्थि दूसरी अस्थि से लिंगामेंट के माध्यम से बंधी होती है, उसी प्रकार पेशी व अस्थि कंडरा के माध्यम से बंधी रहती है। आगे देखिए मोच व खिंचाव के लक्षण। तो चोटग्रस्त हिस्से पर सूजन एवं दर्द होता है, चोटग्रस्त हिस्से की हलचल में कठिनाई होती है और चोटग्रस्त हिस्से की त्वचा नीली पड़ जाती है। तो ये इसके लक्षण होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला आपके देखिए मोच व खिंचाव के उपचार भी आपको जान लेने हैं। पहला है उस अंग को आरामदायक स्थिति में रखना चाहिए, बेहतर घंटे तीन दिन तक ठंडा उपचार दें व बाद में गर्म उपचार करना चाहिए। तीसरा है प्रत्येक घंटे या दो घंटे बाद ठंडे पानी की थैली रखते रहें। इस तरह से आपको सारी बातें ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं, अस्थि भंग का फ्रैक्चर आप जिसे कहते हैं। तो जब किसी बाहरी चोट के कारण कोई अस्थि टूट जाती है, दब जाती है या मुड़ जाती है तो उसे अस्थि भंग कहते हैं। अस्थि भंग के प्रकार तीन प्रकार होते हैं, सरल अस्थि भंग, मिश्रित अस्थि भंग और जटिल अस्थि भंग। आगे देखिए अतिरिक्त अस्थि भंग के प्रकारों के बारे में, तो बहुखंड अस्थि भंग, पचड़ी अस्थि भंग, कच्ची अस्थि भंग और दबी अस्थि भंग, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अस्थि भंग के लक्षण भी आपको जान लेने हैं। तो देखिए पहला लक्षण है असहनीय दर्द होता है, चोट वाले अंग को सूजन रहती है, क्षतिग्रस्त अंग का हिलना असंभव हो जाता है।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अस्थि भंग का उपचार। देखिए उपचार में पहला है रोगी के उस अंग को तिकोनी पट्टी बांध करके तथा खपच्चियों की सहायता से सहारा दे सकते हैं। लकड़ी की छोटी छोटी काट करके खपच्चियाँ जो होती है उनकी सहायता से आप जो पट्टियाँ हैं वो बांध करके जो रोगी को सहायता दे सकते हो। आगे देखिए आघात का उपचार कर तुरंत रोगी को अस्पताल ले जाया जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तीसरा पॉइंट है रक्त स्राव का ब्लीडिंग जो होती है। शरीर के किसी अंग से रक्त बहने को रक्तस्राव कहते हैं। रक्तस्राव के प्रकार देखिए, बाह्य रक्तस्राव और आंतरिक रक्तस्राव, दो प्रकार हैं। इसका उपचार भी जान लेते हैं। हम केवल बाह्य रक्तस्राव जो होता है उसकी प्राथमिक चिकित्सा ही कर सकते हैं, आंतरिक की कैसे ही कर पाएंगे। तो देखिए बाहर की जब करेंगे तो प्रत्यक्ष दबाव के द्वारा हो सकती है या फिर अप्रत्यक्ष दबाव के द्वारा आप कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अस्थि का खिसकना। तो यहाँ पर देखिए जोड़ से कोई अस्थि अपनी जगह से खिसक जाती है तो उसे अस्थि का खिसकना कहते हैं। लक्षण आप यहाँ पर देखिए, लक्षण में आपको लिखना है उस स्थान पर अत्यधिक दर्द होता है, उस अंग का आकार बिगड़ जाता है, हलचल प्राय समाप्त हो जाती है। उपचार किस प्रकार से करना है तो देखिए पहला उपचार है उस स्थान को आरामदायक स्थिति में रखें, ठंडे पानी की थैली रखें, अतिशीघ्र अस्पताल ले जाना चाहिए। तो ये आपको उपचार ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए प्राथमिक चिकित्सा के बारे में भी दोस्तों कई बार प्रश्न आया हुआ है। प्राथमिक चिकित्सा इलाज शुरू करने से पहले दी जाने वाली सहायता होती है, यानी कि घर पर अगर आपकी चोट हो गई है तो फिर आप क्या करेंगे उसमें। तो देखिए प्राथमिक चिकित्सा आपके पास बॉक्स होना चाहिए, फर्स्ट एड बॉक्स। तो इसमें देखिए आपके प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स के लिए एक डिब्बा आपके पास होना चाहिए, स्टेलाइज्ड रुई यानी कि जीवाणुमुक्त रुई आपके पास होनी चाहिए और पट्टियाँ होनी चाहिए गोल व तिकोनी। चौथा आपके पास कैंची और चिमटी आदि होनी चाहिए। पांचवा पॉइंट डिटॉल आपके पास होना चाहिए और बिटाडीन भी आपके पास होना चाहिए। आगे देखिए आपके पास जीवी पेंट और आयोडेक्स भी आदि यहाँ पर आपके पास होने चाहिए, प्राथमिक जो आपके पास चिकित्सा बॉक्स रहता है उसके अंदर, जिससे आप अपना उपचार कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इस यूनिट का लास्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है विद्यालय एवं मानसिक तनाव। देखिए विद्यालय में बच्चों को किस प्रकार से मानसिक तनाव होता है या फिर शिक्षकों में जो तनाव आता है उन सभी के बारे में यहाँ पर बात करी गई है। तो देखिए आकस्मिक तथा आश्चर्यजनक तथा अवबोधनीय व्यवहार में परिवर्तन ही मानसिक तनाव है, अर्थात किसी इच्छा के अनुरूप कार्य ना होने पर अवांछित व्यवहार परिवर्तन ही मानसिक तनाव रहता है। विद्यालय में बच्चों को निम्न कारणों से मानसिक तनाव हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट्स आपको मेजर किए गए हैं। पहला पॉइंट है शिक्षक या सहपाठियों के दुर्व्यवहार के कारण मानसिक तनाव। दूसरा है दंड या भय के कारण मानसिक तनाव। तीसरा है शैक्षणिक दबाव के कारण मानसिक तनाव। इस तरह से दोस्तों आपने सारे मेजर पॉइंट्स इस यूनिट के समझ लिए हैं। I hope आपके सारे डाउट्स आपको क्लियर हुए होंगे, सारी बातें आपने ठीक तरीके से समझ ली है। सारे नोट्स दोस्तों ईजी लैंग्वेज में ही लिखे हैं, तो ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं थी। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करके उनकी भी पढ़ाई में हेल्प करें। Thanks for watching this video.